वहाद बलो जिस्टान बलोटर अना में किल एक डिया नाम फिर हम मुड़िव मनिस्टर क्या और कुछ भी नहीं तो सकते हैं दोस्तों में ठाइसा कोई डाक्टर नहीं ठाग जिसका लिवर नहीं कर सके और क्या बताएं वहाँ पर वैसे भी आपको पता आते हैं वादी किसी वाँ पर कुछ नहीं मिलता है आपको बताएं कि जब बात पता चली इंडिया के एक डाक्टर रहें और वो बोलें कि आप आईए मतलब डाक्टर यहां के बीचा लगाएं और उसको बुलाएं और फिर अफ किस्ताइएं और लोग क्या बोलते हैं तो इंतिया पता रहा हूं के एक डॉक्टर भाई जो के वीजा दिलवा के भाई वीजा दिलवाना हुकूमत का काम है वीजा हुकूमत देती है आप यह मैं वीजा दे सकते हैं आप किसी को ब्हार से किसी को ले आओ पागिसान वह लायकर आ का जो सहाफी है जो भी है जो खरयात तिसी मिजा पेशी करते हैं जो जिस बंदह ने के वो भलाया ठीक है लेकिन हमारी जो ऑक्सरियों जो है ना वही मामला तर ने कौमत नहीं है कि आप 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 यह किस वज़ा से कहरें कि इंदा पसन हिंदू निचाते आप यह कौन सी वज़ा से कौन से फैक्ट पर बात करें कौन से किताब्य पड़ी है आपके मीडिया में देखा सारे मामला था महां तो नहीं कि किसको करें हैं अब भगाय को बीबी सी को सुना करें सर अगर आपको जादा लगे आप सोशल मीडिया को फॉलो कर लें सोशल मीडिया के हमारे जैसे पेज को देख लें आप आपको फ्रक्ट मिलेंगे और सचाए पर बात होगी आप पेज बहुता दूंगा सर मैं आपको किसी ने एक इनसान को और किसी नजायिस इंसान को कतल कर दिए अच मो किसी का इसमें इंडिया को क्रिभा वह यहां से था everytime प्रिलाज कर वाक्या थे हमसे बैतर हैं तो इलाज करते हैं जो नहीं चाहती है जो जमाते ना दुश्मन बेजी भी जमामद हैं हिंदो की वह बिल्कु नहीं चाहती है पता है जाता है मुसल्मान जो इंडिया के अंदर मुझूद है नहीं आपको बताता चलूं सर आपको कितने के जी आटा मिल रहा है इपको पता है जो इसाट इसलेब अपर सिर्फ हिंदों के लिए यह फैसलिटी नहीं सर वहां पर मुसल्मानों के लिए नहीं पर के अपने पले मैं यह मसला सारा है मसलہ सारा यही है सर मैं peace कायम करना चाहता हूं जो हग बात करता हूं उसको उल्टी निगाहसे देखते लेकिन मैं मैं मसला यहां पर यह आ रहा है चे मैं पिज़ी पैदा करवाना चाहर हो तो मैं जो नफरतें यह खतम करवाना चाहर हूं लेकिन बात कहना का मक्सद अब भी सब्सक्राइब बाइब सब्सक्राइब अगर है अगर आप बात करेंगे ना तो मुसलमान जितने मैं जिलुम हो रहाता सरुन है राट है सर जी ट्वएंटी की मीठिंग इंडिया ने कश्मिर के के अब अब इंडिया से आहे हैं싸 मेरी बात मेदों आभ बलोच सब्सक्राइब बलोच farms पर भलो तो उसके जो लुट है आंडिया के हो पेज़िडी डाक्टर है नम बूल गया किया नाम था फेज़िडी डाक्टर है हमारे हमायetic मेंस्टर क्या है कुछ भी नहीं वह एक डिगरी दियो थे हों भी दोनम पिडि़ वह कोई ऐक वह कुई दू पर वह बहुत हैं तो पर ही अध् ऐसे लोगों के वज़ा से मुखबत बढ़ेगा प्यार बढ़ेगा और डाक्टर साब से बहुत बहुत मश्कूर हैं डाक्टर साब के तैंक यू सो मच वेलकम आपको क्या लगता है कि इनसानियत के कितनी बड़ी मिसाल कायम कर दी है यह इस गुड़ इनिशेटिफ और हमें सीखना चाहिए क्योंकि डॉक्टर से कैसी चीज होती है कि अल्ला के बाद डॉक्टर होते हैं हमारा यह मानना है और यह जो उन्होंने किया है यह मेरे मुताबक हिंदू हो मुस्लिमों डेसंट मैटर यह बहुत अच्छा इनिशेटिफ है इसी इनिशेटिफ को आगे भी का और और ने काम की है और दॉनों कंट्रीज में अगर इस तरह के डॉक्टर अगर दोनौ साइड पर इंसान सारे इस डॉक्टर से मिसाल ले लें तो हम और और मौबत के साथ रह सकते हैं दूसरे के साथ बिल्कुल अमन काइम हो सकता है जिसरा आप जिनाज चले जाए अबी म मुझे यह लगता है कि मुरीजों का बहुत बुरा हाल है उदर कोई मतलब उदर कोई फसिलीटी नहीं है अगर यह मिसाल आपने देखनी है तो इस मिसाल को अगर हर डॉक्टर ले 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 लिए अपने अंदर के भई यह करना है तो इंशाला मुल्क भी आगे जाएगा ओर डोनों का जो अमनों का सिंचल है वो भी काईम रहेगा इपर्लक बहुत अच्छी बात की अगर मैं इसी बास से अगली बात करूं तो जैसे अबने काया कि डॉक्टर जो है वो ख़दा के बास डॉक्टर है जो कि इनसान की जान बजल बचाता है तो क्या neuron को किसी मजभ क को देखना चाहिए कि कौन से मजभ Same Becca क information किसम मजब से तलुक रखता है हिंदू मुसलिम क्रिस्चन है कौन है नाइं बिलकल मीरा ये मानना नहीं है अगर इसलाम चले तो इसलाम में तो बिल्कुल भी ऐसा नाइए हर मजभ का इंसानियत सबसे पहली होती है मजब बाद में आता है इंसानियत सबसे बरी जीज़омина मारे नबी पाक का भी यही फिर्मान था कि इंसानियत पहले है तो अगर यह डौक्टर साहब ने लाहीं ने देखा नहीं को करी से मजब सNow किर नहीं दिखा है कि यार कौन किस मजब से है यह चीज़ ना देखी जाए और इंसानियत जो है वो उसको बलाया जाए अमन, पीस हो, मौबत हो, भाई चाहरा हो, अच्छे तलुकात हो, चाहे कौन किस मजब से भी क्यों ना हो बिल्कुल ऐसा ही है, अभी जिसरा पॉलिटिक्स सिच्वेशन जा रही है मुल्क में, अमन, अमान नहीं है, बेसिकली, हर कोई अपनी सीड के पीछे लड़ रहा है, हर कोई पीटिया, यो, पीम, जो भी, जो भी जमाते सारे हमारे भाई हैं, वो पॉलिटिक्स का यहाँ पर क मिलती है कि हमें को भाई चारे की, ब्रदरूड की मिसाल मेरे, को इस तरह की पहले भी मिसाल हो चुकी है, बची थी, उनको भी उनको नहोंने जो है, वो बचाया, अभी फ्री ओफ व्कॉस्ट, जो है, लिवर ट्रांस्पलांट की है, तो इस तरह जो एक वाक्या होता है, क् आप पूरी नेशन को एक पीस की तरफ ला सकता है एक आदमी का एक स्टेप जो है दोनों कंट्रीज को क्लोज कर सकता है बिलकुल कर सकता है बिलकुल क्यों नहीं यहीं मिसाले होती है जो आगे जाके काम आती है और यहीं मिसाले हैं इसको हमें मतलब इशू नहीं करना कि यह जो बॉर्टर लगे हुए इनको तोड तोड़ दिया जाए और हमें हम एक नेशन है पूरी दुनिया में हमें इंडियन एक नेशन बना जाता है तो वी वांड टू भी कि वही आरे सेम नेशन और यह खतम कर दे जाए यह फिरकाया यह सिस्तम है यह हिंदू है यह मुसल के वांड हंडर से वांड हंडर्ड टैन परसंट करता है कि यहां जा बिल्कुल भी क्या कहना चाहेंगे कि उनका कैसा वीजन था और आज हमें क्यों पठक गए हैं अलादा अलादा निशन से अलादा अलादा कोमे बनी हुए अगर हम लाइस आफरीका में जाते हैं तो अफ हम जाना होता है इंडिया तो पहले वह करें यह करें तो वी वांट वी लाइके सेम नेशन हम चाहते हैं कि जैसे वह गांधी साथ ने भी का तो हम जाए और हमारे बॉर्डर पे ही वीजा लगे लगे और हम क्रॉस करके वापस आपना काम जो भी करना है हम अपनी फैमिली वहा जन जनाजयी.